मेरा खर्चा बीस हज़ार से सीधा चालीस हज़ार होना स्टार्ट हो गया। मतलब क्या? मतलब मेरी शादी हो गई। लाइक जब मैं बैचलर था तो मेरा बीस हज़ार खर्चा हो रहा था, अब जब शादी हो गई तो मेरा चालीस हज़ार खर्चा होना स्टार्ट हो गया। अब इसके ऊपर मैंने टाइमली जो मेरे साथ हुआ या फिर मेरे सब्सक्राइबर के साथ हुआ, जो इतने भी एक्सपीरियंसेस हैं वो मैंने प्रॉपर वीडियोस बना बना के आपको हर बार बताया। प्रोज एंड कॉन्स हर चीज़ के बताए, metro cities के, नॉन metro cities के, खर्चे कितने हो रहे हैं मेट्रो में, नॉन मेट्रो में, अगर आपकी वाइफ अर्निंग है या वर्किंग है उसके बेनिफिट्स, प्रोज एंड कॉन्स, है ना। तो ये सब जो एक्सपीरियंसेस मैं सुनता हूँ आपसे या फिर ऑफिस में, वो मैं यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। जब मेरी शादी हुई तो मेरा खर्चा होने लग गया चालीस हज़ार, स्ट्रेट फॉरवर्ड इक्कीस हज़ार मेरा जाने लग गया रेंट में, one B H K fully furnished in Kandivali, Mumbai. Wife working थी, बैंक में थी, तो उसको स्टार्टिंग में ट्वेंटी थाउजेंड आ रहा था। और मुझे भी ये लगा कि यार ठीक है, ऑफिस के पास है, बैंक के भी पास है उसके, तो ये फ्लैट ठीक है, because उसकी जो सैलरी एक तरह से मोटा मोटा बोलोगे कि वाइफ की सैलरी ले रहा है क्या, ध्यान से सुन लीजिए, मतलब मोटा मोटा मैंने ऐसा सोचा कि चलो एक काम करते हैं, अगर उसका बीस हज़ार आ रहा तो वो मेरा बीस हज़ार एक्स्ट्रा रेंट में चला गया, राइट। जो पहले मैं एज अ पाँच हज़ार और दस हज़ार के बीच में रह रहा था, अभी मेरा वो खर्चा सीधा इक्कीस हज़ार हो गया। तो एक तरह से वाइफ का कुछ एक्सपेंस उसमें चला गया। अभी जितना भी मेरी सैलरी आएगी वो सारी सेविंग है, मतलब जो भी मैं सैलरी बढ़ाऊंगा तो एक्चुअली वो अपने घर में ही आ रही है। अभी मैं आपको बता दूं कि हम दोनों ने अपना एक जॉइंट अकाउंट भी खुलवाया था। अगर आप बोलोगे अरे वाइफ के पैसे पे ये कर रहा है वो कर रहा है, <laughs> समझ रहे हो, तो हमने जॉइंट अकाउंट एक खुलवाया हुआ है आज भी। तो जितने भी लोग हैं और आप एक फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हो या एक स्टेबिलिटी इमरजेंसी इनकम फंड रखना चाहते हो, so please have one joint account जिसके अंदर आप थोड़ा थोड़ा अमाउंट डाल दीजिए। Because ये हमारे मम्मी पापा ने मुझे बचपन से में ही सिखाया कि जैसे हम दो भाई भी थे ना, तो हमें यही बोला गया था कि भाई अगर बड़ा भाई अपने मम्मी पापा के अकाउंट में दस हज़ार डाल रहा है तो छोटा भाई पाँच हज़ार डालेगा। So likewise you can put some amount in that which will help you in during emergency, understood. अब भी हम दोनों वर्किंग थे तो मतलब क्या हुआ, हमने मेड रखी जिसका खर्चा ढाई हज़ार तक आ रहा था। फिर उसके बाद अब पेट्रोल का खर्चा आता था चार हज़ार, फिर फूड का खर्चा आता था सात हज़ार, और वीकेंड पे हम जाते थे तो समहाउ कुछ वहाँ पे मनी स्पेंड हो जाती थी। तो अभी आप समझ गए होंगे कि भाई तीस हज़ार से लेके चालीस हज़ार पे खर्चा होने वाला है। आप कहाँ पे बचा सकते हो? रेंट पे। फूड पे आप नहीं बचा सकते, आप अपने ट्रैवल पे नहीं बचा सकते, आप अपनी मेड पे नहीं बचा सकते अगर आपको वो रिक्वायरमेंट है तो। अगर आप हफ्ते वीकेंड पे खुद ही घर साफ करो that is totally different story. But आप जो जिस चीज़ पे पैसा बचा सकते हो वो सिर्फ एक रेंट है, उसके अलावा आप सिर्फ अपनी सैलरी को बढ़ा सकते हो। और अगर आपको अपनी सैलरी बढ़ानी है then there is very good platform called as Nextlevel, जहां पे बहुत सारे स्टार्टअप्स एंड एमएनसीज अपने एग्जाम शेड्यूल करवाती है और वहां से कैंडिडेट्स उठाती हैं। So recently one company came called as MMT, Make My Trip, which is hiring for multiple positions in their engineering team. एक जॉब रोल मैं ही बता देता हूं, लीड सॉफ्टवेयर इंजीनियर, जहां पे वो पैकेजेस दे रहे हैं from 25 LPA to 40 LPA।
plus ESOPs. उसके अलावा और भी बहुत सारे रोल्स हैं जो आप उनकी ऐप पे चेक कर सकते हो। वैसे तो एमएमटी का नाम सबने सुना है, बट मैं आपको बता देता हूँ, it's India's leading travel aggregator platform जिसके इंटरनेशनल ऑफिसेज हैं New York, Singapore, Dubai and many more. By joining them you will get perks like proper health insurance, work life balance, flexible hours and free food as well. So more than 200 plus companies like MMT are hiring via Nextlevel. All these roles are live on Nextlevel app, so just download the app, complete your registration and start your AI interview. I'm not done. Nextlevel is another job hunting platform जो आपको दिलवा सकता है dream job. And with their tech contest, you can win MacBook, iPad mini and many more gifts. App link is in description and in comment section. चलो फिर अपना वीडियो भी कंटिन्यू करते हैं कि भाई शादी तक तो ठीक है, अभी जब बच्चा हो जाता है तो उसके बाद कितना खर्चा हो जाता है। सिंपल सा फंडा है, आपने घर ले लिया है, ओके, आप one B H K, two B H K में रह रहे हो, अभी आपके घर पे एक नया मेंबर ऐड हुआ है, जस्ट एक baby. स्टार्टिंग के जब तक वो स्कूल नहीं जाता तो आप जस्ट तक उसके टॉयज पे और बेबीज के कपड़ों पे ऊपर खर्चा करते हो, राइट। जब वो स्कूल जाता है तब असली खर्चे तब स्टार्ट होते हैं, और जब वो प्ले वे किंडरगार्टन स्कूल में जाता है तभी भी इतना खर्चा नहीं होता है, तीन हज़ार से लेके सात हज़ार तक खर्चा होता है। ब-, आप कितने अच्छे में डाल रहे हो वो मैटर करता है, बट थ्री थाउजेंड से लेके सेवन थाउजेंड तक ही खर्चा होता है पर मंथ। बट एक बार आपने उसको किसी स्कूल में डाल दिया, सीबीएसई स्कूल में डाल दिया या फिर इंटरनेशनल स्कूल में डाल दिया, तब आपका खर्चा दस हज़ार से लेके बीस हज़ार तक हो सकता है। बहुत ही इक्का दुक्का स्कूल होगा जो पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार के बीच में ले रहा होगा, बट वही बात है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा आती होंगी। ओके, अगर मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपका पर मंथ दस हज़ार से लेके बीस हज़ार के बीच में खर्चा ऐड होने वाला है जस्ट फॉर ट्यूशन फी। अब उसके अलावा आपको वैन चाहिए, उसका दो तीन हज़ार ऐड कर लो, प्लस उसके अलावा अगर आप उसके अलग से शौक पूरा करना चाहते हो then that is an add on expense. But education के परस्पेक्टिव से बोलूँ तो आपका दस हज़ार से लेके बीस हज़ार खर्चा होने वाला है, और उस टाइम पे आप अपने फाइनेंस मैनेज कर सकते हो कि भाई मैं इतनी सेविंग्स कर दूँ अकाउंट में, एग्जाम्पल मान के चलो कि मुझे वहाँ से इंटरेस्ट इतना आना स्टार्ट हो जाए कि मेरे बच्चे का खर्चा वहाँ से निकल जाए, या फिर इतनी मेहनत करो कि मुझे एक जॉब स्विच मारूँ और अब मैं सेटल हो जाऊँ। Because at one point of time आपके लिए फैमिली ज़्यादा प्रायोरिटी पे आ जाती है as compare to your money. तो आप बोलते हैं कि यार मैं इतनी मनी से भी खुश हूँ, अब मुझे अपने घर वालों पे ध्यान देना है, क्योंकि एक सब्सक्राइबर के साथ हुआ था जब उसके पास वर्क लाइफ बैलेंस नहीं था, मतलब वो जिस स्टार्टअप में काम कर रहा था तब तो पूरा मरा जा रहा था यार वर्क लाइफ बैलेंस चाहिए। मेरे पास आया था लिटरली I am telling you कि यार मुझे वर्क लाइफ बैलेंस चाहिए, मैं थक जाऊंगा, रोज दस दस घंटे बारह बारह घंटे काम करवाते हैं। जब उसने इस चक्कर में स्विच मारा, फिर कहाँ चला गया गलती से, सपोर्ट प्रोजेक्ट में। मैं वही बोलता हूँ, सपोर्ट प्रोजेक्ट में वर्क लाइफ बैलेंस मिलता है as compare to development project. अब जब वर्क लाइफ बैलेंस मिलने लग गया ना तो बोलता है छः महीने बाद आके बोलता है अरे यार लर्निंग वही होगी, मुझे सब आता तो जा, जो मैंने सब सीखा था वही सब कर रहा हूँ, मैं इनको भी बस वही सिखा रहा हूँ, अभी मुझे वर्क लाइफ बैलेंस नहीं चाहिए, मुझे कुछ अच्छा काम चाहिए।
ओके, यही होता है इंसान के साथ, even with myself as well. Okay, I am telling you, जब हम किसी एक चीज़ टेक्नोलॉजी पे, एक प्रोडक्ट के ऊपर बहुत साल बिता देते हैं ना, तो हमको लगता है कि यार नहीं यार बोर हो गया, मुझे कुछ नया चाहिए। बट जो कुछ लोग बोलते हैं ना चालीस साल के बाद क्या करूंगा, आइडली बोर तो वो भी होते हैं, बट उनके पास कुछ ऑप्शंस नहीं होती। और फिर एक स्टेज आती भी है जब आपके पास दस से लेकर पंद्रह साल का एक्सपीरियंस हो जाता है, स्पेशली नॉन टेक, वही लोग होते हैं जो सबसे कम स्विच कर पाते हैं। इसलिए अगर आप देखोगे मैनेजर्स कोई अगर कंपनी में बैठे हैं तो वो पिछले दस दस पंद्रह साल से बैठे हैं। टीम लीड तक चेंज हो सकता है, बट मैनेजर एक बार जो बैठ जाता है वो नहीं हिलता है। टीम लीड या इंडिविजुअल कंट्रीब्यूटर बनोगे तो लाइफ में कभी भी स्विच कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर एक बार मैनेजर जैसी पोस्ट पे आ गए जहाँ पे आपका काम सिर्फ मैनेजमेंट है, या फिर मैं बोलूँ ना कुछ प्रोडक्ट ओनर, आपके पास कुछ पावर है, अगर वो वाली पावर नहीं होगी प्रोडक्ट ओनर वाली वो वाली, तो फिर आपको एक ही कंपनी में बैठना पड़ेगा और वहीं से आपको रिटायरमेंट लेनी पड़ेगी और आपको वो सैलरी पे खुश भी होना पड़ेगा। Understood what I am saying? So that's all in this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना, कमेंट सेक्शन में बताना कि आपका कितना खर्चा हो रहा है कौन से शहर में। ठीक है जी, चलता हूँ, दुआ में याद रखना और मेरी पुरानी वीडियोस भी देख लेना जिसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता रहेगा। ठीक है, बाय बाय।